वेल, ये cryptocurrency है क्या? मुझे पता है कि हमारी कम्युनिटी अभी बहुत नई है cryptocurrency कॉन्सेप्ट के लिए। अभी अभी उन्होंने एफडी से निकाल के पैसे स्टॉक मार्केट डालना शुरू किया है। अब मैं यहाँ पे cryptocurrency की बात कर रहा हूँ और मुझे ये भी पता है कि बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई ये cryptocurrency बैन वैन हो जाएंगी, किन चक्करों में पड़ रहे हो। यहाँ पे नॉलेज का बैरियर है। 2023 में बहुत लोगों ने स्टॉक मार्केट डालना शुरू किया होगा पैसे कि अभी मार्केट चल रही है, डाल देते पैसे, फिर मैं cryptocurrency में क्यों आ रहा हूँ। ये सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले कि क्या cryptocurrency बैन होगी, अगर बैन होगी तो हमें क्या करना चाहिए, cryptocurrency स्टार्ट ही क्यों हुई है और मुझे क्यों लगता है ये cryptocurrency 2024 का बेस्ट एसेट क्लास होगा और मेरा रुझान इस साल cryptocurrency में बहुत ज्यादा होगा। स्टॉक मार्केट में भी होगा लेकिन cryptocurrency में ज्यादा होगा बिकॉज एज एन इन्वेस्टर हमें उस एसेट क्लास में तब इन्वेस्ट करना चाहिए जब वो मार्केट अभी नीचे चल रही हो। सिंपल सा स्टॉक मार्केट वाला खेला है, अगर मार्केट नीचे चल रही हो ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे तो रिटर्न अच्छा मिलेगा। इन दी एंड हमें पैसे कमाने से मतलब है एथिकल वे में और cryptocurrency इज एथिकल। अब कैसे एथिकल है हम सारी बातें इस वीडियो में करेंगे, लेकिन आपके लिए गुड न्यूज ये कि अगर आपको स्टॉक मार्केट के बारे में पता है तो cryptocurrency सीखना आपके लिए आसान पड़ेगा। मैंने भी अपनी इन्वेस्टिंग 2015 में स्टॉक मार्केट से ही स्टार्ट करी थी, तकरीबन 9 साल हो गए, और तभी मैंने Bitcoin के बारे में सुना था। Bitcoin क्या है? It's like a father of cryptocurrency. जब Bitcoin का प्राइस चालीस पचास हजार के आसपास चल रहा था, अभी Bitcoin का प्राइस तकरीबन 40 लाख के आसपास चल रहा है, तो 100 गुना तो वहीं से बढ़ गया पिछले 2015 से। अब मैंने भी यही सोचा था कि भाई क्या बकवास चीज है Bitcoin Bitcoin, और जब मेरे को थोड़ी समझ में आई तो 2020 में मैंने Bitcoin और cryptocurrency में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। और एक मजे की बात बताऊं, 2021 नवंबर में मेरी शादी हुई थी और सारा का सारा एक्सपेंसेस उस शादी का मेरे crypto प्रॉफिट से मैंने निकाला था। तो वीडियो में बने रहिए, एंड तक देखिएगा। आपको इस वीडियो के अलावा और कोई वीडियो में जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरा पर्सनली इसमें पैसा इन्वेस्टेड है। 50% of my portfolio is in cryptocurrency. तो मुझे लगता है कि मैं बहुत सही बंदा हूं आपको cryptocurrency के बारे में समझाने के लिए, राइट। आगे बढ़ने से पहले और cryptocurrency नॉलेज को और समझने के लिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत मजे आने वाले हैं इस साल में, हम बहुत सारी चीज, नई चीज सीखने वाले हैं। पहले हम लोग ये समझते हैं कि हम लोग स्टॉक मार्केट की बातें क्यों नहीं कर रहे हैं, बिकॉज स्टॉक मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहे हैं एंड एज एन इन्वेस्टर अगर हमें बहुत रिटर्न चाहिए, अच्छा रिटर्न चाहिए, तो हमें ऐसे टाइम में खरीदना चाहिए जब मार्केट लो चल रहा हो और हम लोग ऊपर बेच सके, राइट। देखो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं स्टॉक मार्केट की बातें नहीं करूंगा, बिल्कुल करूंगा, मल्टी बैगर सीरीज लेकर रहूंगा, जो भी रिलेवेंट स्टॉक न्यूज़ हैं वो हम लोग बातें करते रहेंगे, बट एज एन इन्वेस्टर आपको दूसरे एसेट क्लास के बारे में भी पता होना चाहिए, ठीक है। अब आप ये देखिए, ये आपको पांच सौ रुपए का नोट दिख रहा है। अगर आप अपने दादा दादी या परदादा परनानी से पूछे होंगे तो ये पांच सौ रुपए में उनका घर चलता था, और आज के टाइम पे पांच सौ रुपए से सिर्फ एक पिज्जा आता है। ऐसे क्यों? पूरा घर, और उस जमाने में पांच छह बच्चे तो ऐसे होते थे घर में, राइट। अब ऐसा क्यों? बिकॉज रुपी ने अपना वैल्यू लूज किया है विथ ईयर्स। आप अपने जमाने में देख लीजिए, दस साल पहले पांच सौ रुपए कितनी वैल्यू होती थी, हम लोग बहुत सारे सामान खरीद लेते थे पांच सौ रुपए में, लेकिन आज के टाइम में पांच सौ रुपए में बहुत कम हमें सामान मिलता है। इनफैक्ट नाइनटीन में जब आजादी मिली थी हमारे देश को तो एक डॉलर की वैल्यू थी तीन साढ़े तीन रुपए। अभी क्या चल रहा है? 83 रुपीज, मतलब 20 गुना वैल्यू तो वहीं पे हमने लूज कर दिया। और इनफैक्ट यूएस डॉलर ने लास्ट 90 साल में अपना 92% वैल्यू लूज किया है। इंडिया ने 20 गुना लूज किया 1947 से। इसलिए मैं बोल रहा था कि 1960-70 में आपके दादा परदादा के टाइम पे इस 500 रुपए की वैल्यू बहुत ज्यादा थी आज के जमाने से। अब क्या किया जाए इसको हटाने के लिए 2008 में सतोशी नाकामोटो एक बंदे ने Bitcoin को इन्वेंट किया इसी फ्रॉड से बचने के लिए। इतनी सी राम कहानी है। कोई आपको फलाने चीजें बताए, धमकाने चीजें बताए, सब भूल जाओ। यही इकलौता वजह है कि यहाँ पे Bitcoin की इजाद हुई। 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, वो भी इन्फ्लेशन की वजह से हुआ, वो हम लोग बाद में समझेंगे, किसी और दिन में वीडियो बनाऊंगा उसके बारे में, बट यही मुख्य वजह है। तो आपको इतनी सी बात समझ में आ गई है, बढ़िया। अब समझते हैं कि भाई ये Bitcoin और गोल्ड को हम लोग कंपेयर करते हैं कि भाई Bitcoin डिजिटल गोल्ड है। भाई ऐसा क्यों? अगर गोल्ड है हमारे पास, सोना है हमारे पास, तो Bitcoin की क्या जरूरत है? देखिए मेरे अंगूठी भी सोने का बना है। अब मुझे नहीं पता कि ये अंगूठी दस हजार साल पहले निकाला गया है खोद के जमीन से, या फिर एक लाख साल पहले निकाला, निकाला गया खोद के, या फिर एक साल, दो साल, दस साल पहले निकाला गया खोद के। क्योंकि सोना इज मेलिएबल, मतलब क्या है कि सोना को आप पिघला के दोबारा बना सकते हो। और यहाँ पे मेरे पास सोने का बार है, ये नकली है, असली नहीं है। अगर असली होता तो बात ही कुछ अलग होती। तो इस सोने को पिघला के इस सोने में कन्वर्ट किया जा सकता है, राइट। या फिर इस सोने को पिघला के, जो कि नकली सोना है, अगर, अगर ओरिजिनल होता, इसको पिघला कर वापस हम लोग अंगूठी बना सकते हैं। मतलब क्या बोल रहा हूं कि इस सोने के मेटल का प्रॉपर्टी ऐसा है कि इसको हम पिघला के दोबारा बना जा सकता है, इसलिए gold is valuable in simple भाषा में, देसी भाषा में। बहुत लोग बोलते हैं भाई लोहा भी तो मेटल है, लोहा, लोहा दस हजार साल पहले तो रस्ट हो जाएगा, वो खराब हो जाएगा, लेकिन ये रस्ट नहीं होता। सोना रस्ट नहीं होता, सोना खराब नहीं होता। अब आप बोलोगे ठीक है भाई समझ में आ गया, सोना इतना बढ़िया है तो ये Bitcoin वगैरह क्यों लेकर आए? बिकॉज सोने को मैनिपुलेट किया जा सकता है, लेकिन Bitcoin को मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता। अब आप बोल रहे भाई ये बात कुछ समझ में नहीं है, तुमने क्या बोल दिया एकदम से। अब समझिए, gold is a physical asset, आप पकड़ सकते हो, और दुनिया में मेजॉरिटी ऑफ द गोल्ड सरकार के पास है, मतलब हमारे सरकार के पास नहीं, दुनिया के सारे सरकार के पास, और यूएस के पास सबसे ज्यादा गोल्ड है, जो कि वो रिजर्व करेंसी उन्हीं के पास है, तो गोल्ड उन्हीं के पास ज्यादा रहता है, राइट। एक कॉन्सेप्ट आता है कि गोल्ड स्टैंडर्ड वो 1972 में हट गया था, वो राम कहानी है, लेकिन मोटा मोटा ये बता रहा हूं, पहले गोल्ड की वैल्यू हुआ करती थी भर के, अभी भी है, बट अब यहाँ पे नोट की वैल्यू ज्यादा है, बिकॉज यहाँ पे सरकार ने लिख दिया कि मैं धारक को वचन देता हूं कि इस चीज की वैल्यू रहेगी। अगर सरकार बोल दे कि ये धारक को वचन नहीं देता तो ये चला जाएगा बिल्कुल गटर में। क्यों भाई? जैसे अभी नोटबंदी हुई थी, वो सिंपल सी कहानी, राइट। कहने का मतलब क्या है कि सरकार गोल्ड को भी कंट्रोल करता है, सरकार नोट को भी कंट्रोल करता है, सरकार जब जाए तो इस पांच सौ रुपए का नोट की वैल्यू का पांच रुपए करते है, सरकार कुछ भी कर सकता है। और जो नोट छपाई हुई थी 2020 में, क्या हुआ था भाई? देख लो, इंडिया का नेशनल डेट कितना बड़ा है। इनफैक्ट इंडिया के जीडीपी तक पहुंच गया इंडिया का नेशनल डेट, राइट। और यूएस का तो भाई बोलो ही मत, यूएस का भी डेट बिल्कुल आसमान में छू रहा है। What I am trying to say, गवर्नमेंट कैन प्रिंट मनी, आपका हार्ड अर्न जो सैलरी आप कमा रहे हो उसको डीवैल्यू कर सकता है और आप सोचते रह जाओगे कि भाई मेरे साथ ये क्या हो गया, इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं। लोगों का सपना होता है कि 40 साल तक रिटायर कर लेंगे, लेकिन 60 साल तक काम कर रहे हैं बिकॉज नोट छपाई हो रही है और उनकी मेहनत को डीवैल्यू किया जा रहा है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है ऑफ इनॉग्रेटिंग और लॉन्चिंग Bitcoin, यही है, राइट। तो अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छी लग रही है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको ऐसे वीडियोस और चाहिए cryptocurrency पे। चैनल पर चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को। चलो सिद्धार्थ, ये बात तो समझ में आ गई, अब ये बताओ कि Bitcoin डिफरेंट कैसे है? क्या Bitcoin सरकार के हाथ में नहीं आती? The answer is no. Bitcoin is decentralise. मतलब क्या है? सेंट्रलाइज मतलब कि जो चीज सरकार के हाथ में, सरकार उसको पकड़ के कंट्रोल कर सकती है। डिसेंट्रलाइज्ड मीन्स कि सरकार के हाथ में वो चीज नहीं है, क्योंकि Bitcoin अभी तो मैं पकड़ सकता हूं लेकिन फिजिकली नहीं पकड़ सकता बिकॉज वो अनटचेबल है, वो डिजिटल कॉइन है। जैसे पेटीएम में पैसा ट्रांसफर करते हो, पकड़ते थोड़ी हो नोट को हाथ में, अब ट्रांसफर तो करते हो ना। जब पेटीएम भी लॉन्च हुआ था तो बहुत लोग बोलते थे क्या है ये पेटीएम, दिखता नहीं है, छू नहीं सकते, इसको पैसा कैसे मान सकते हो आप। इनफैक्ट जब 1990 में, 2000 में जब पैसे ट्रांसफर करने की बात हुई थी ऑनलाइन, तो लोग बोलते थे ऑनलाइन पैसे कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, पकड़ना चाहिए हाथ में, पचास हजार की एक लाख की गड्डी होनी चाहिए तब फील होता है कि पैसा हाथ में है। लेकिन आज के टाइम में 2023-24 में लोग आराम से पेटीएम का पैसा मानते हैं, ऑनलाइन ट्रांसफर का पैसा मानते हैं। इनफैक्ट बहुत कम, अब धीरे धीरे जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन बढ़ रही है, मतलब क्या है कि नॉलेज लोगों को हो गया, विश्वास लोगों को हो गया। अब यहाँ पे Bitcoin के साथ भी यही बातें हो रही है, cryptocurrency के बाद भी यही बातें हो रही है जो 1990 में हुआ करती थी कि भाई साहब ये सब खराब कर देगा, बेकार की चीज है, बिल्कुल गवर्नमेंट बैन कर देगी। गवर्नमेंट बैन करेगी तो क्या होगा, मैं पूरे वीडियो में बने रहिएगा, मैं बताऊंगा कैसे करना है, क्या करना है। लेकिन बैन नहीं होने वाली बिकॉज ये Bitcoin किसी के हाथ में नहीं है। इनफैक्ट जो ब्लैक रॉक है, जिन्होंने तूफान हो जाते थे स्टॉक मार्केट में कि मुकेश अंबानी ब्लैक रॉक आ गई है, जियो फाइनेंस आगे लेके जाएगी, वही ब्लैक रॉक का सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट Bitcoin में है, जिनके पास 10 ट्रिलियन डॉलर, इंडिया के जीडीपी का 3 गुना पैसा वो संभालती है, उनका सबसे ज्यादा पैसा Bitcoin में। क्या वो बेवकूफ है? द आंसर इज नो, उनको गेम समझ में आ रहा है। तो कैसे डिफरेंट है Bitcoin गोल्ड से? बिकॉज गोल्ड को मैनिपुलेट किया जा सकता है, सरकार गोल्ड के करेंसी को मैनिपुलेट करती है। चाइना ने अपने ही करेंसी को डीवैल्यू कर दिया था और उसके वजह से यूएस का जो करेंसी है उस पर भी असर आया था। मतलब गवर्नमेंट आपस में इंटरलिंक्ड होते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आप Bitcoin के साथ ये मैनिपुलेशन नहीं कर सकते हो। अब समझते हैं कि बहुत सारे लोग इससे डरे हुए क्यों हैं। आई थिंक अभी तक की कमेंट्री आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं आया तो प्लीज वीडियो को रिवाइंड करिए बिकॉज नया कॉन्सेप्ट है, आपको समझने में टाइम लग सकता है। अब पहले चीज, लोग बोल रहे कि गवर्नमेंट इसको बैन कर देंगे, ऐसा लोग क्यों बोलते हैं, राइट? ऐसा गवर्नमेंट क्यों कह रहे हैं कि हम लोग बैन कर सकते हैं? देखिए आप समझिए, फाइनेंशियल मार्केट का पावर सरकार के हाथ में रहता है। इनफैक्ट सारे कंट्रीज के फाइनेंशियल मार्केट का पावर सरकार गवर्नमेंट के हाथ में रहता है, पर जैसे ही Bitcoin जैसी चीज आ जाएंगी तो वो पावर उनके हाथ से निकल जाएगा। तो यही डर है तो जो सरकार बोल रही है कि हम लोग बैन वैन कर देंगे, बट क्या बैन कर सकती है? नहीं। Bitcoin 1.7 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच गया। It is too big to fail. अब ये बहुत ही अर्ली स्टेजेस में है, बहुत अर्ली स्टेज में, वहीं पे आपको इसके बारे में समझना चाहिए। डेवलप्ड कंट्रीज में लोग अपने सैलरी का 10-20% Bitcoin में ही इन्वेस्ट कर रहे हैं, बिकॉज Bitcoin एक अनसर्टेन मार्केट है और आप मानो ना मानो अनसर्टेन मार्केट में ही पैसा बनता है। इनफैक्ट इंडिया का स्टॉक मार्केट भी अब इतना ज्यादा सेबी आरबीआई रेगुलेट कर रहे हैं तब भी कांड हो रहे हैं, तो यहाँ पे भी Bitcoin में भी कांड हो रहे हैं, लेकिन विद टाइम ये इंप्रूव होगा, टेक्नोलॉजी इंप्रूव होगी और यही सबको देख के BlackRock, Grayscale, JP Morgan, Fidelity सब Bitcoin में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर रहे हैं। और अभी Bitcoin का हाल ही में bitcoin etf भी अप्रूव हुआ है, तो दैट शोज जब ETF अप्रूव होगा तो आम जनता ETF बाय कर सकती है Bitcoin का। तो वहां पे जो रिस्क होता है Bitcoin बंद ना हो जाए, गवर्नमेंट बैन ना कर दे, वो रिस्क खत्म हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि भाई क्या किया जाए, cryptocurrency में इतनी तो बुराइयां चल रही है और बुराइयां मीडिया ही कर रही है, मीडिया को सरकार फंड करे, तो भाई हमें कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? आप समझिए अभी बहुत अर्ली स्टेजेस है, इंट्रिंसिक वैल्यू है। अब इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है कि आपको हम स्टॉक मार्केट वाले बंदे हैं तो हमें इंट्रिंसिक वैल्यू, fundamental वैल्यू समझ में आता है। Bitcoin सिर्फ 21 मिलियन ही अवेलेबल है पूरी दुनिया में, सिर्फ 21 मिलियन। तो मतलब क्या है कि आप 22 मिलियन नहीं कर सकते हो, 23 मिलियन नहीं कर सकते हो, क्योंकि जैसा नोट है, ये नोट है कितना भी छाप दो आप, लेकिन Bitcoin इज लिमिटेड। और जब Bitcoin लिमिटेड होगा तो उसकी वैल्यू बढ़ जाएगी। सिंपल यार सप्लाई एंड डिमांड वाला खेल है, राइट। सोने की वैल्यू क्यों बढ़ रही है? क्योंकि सोना हर साल 1% ही खोद सकते हैं और सोना खोदने में ही बहुत पैसा खर्च हो जाता है, राइट। तो सोना की वैल्यू इसलिए बहुत ज्यादा है। ऐ-, ऐसे ही Bitcoin में माइनिंग होती है, Bitcoin माइनिंग क्या होती है वो हम लोग समझेंगे। ये लिमिटेड है तो इसकी वैल्यू बढ़ रही है। इससे होगा क्या कि जो 500 रुपए का जो वीडियो को स्टार्टिंग में बात कर दी, 500 रुपए का जो वैल्यू जो हमारे दादा परदादा के टाइम पे थी, वही 500 रुपए की वैल्यू इनफैक्ट बढ़ जाएगी। अब मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग अभी भी बोल रहे हो सिद्धार्थ भाई समझ में आ रहा है स्टॉक मार्केट तक ये ठीक है ना। आई अंडरस्टैंड, आई अंडरस्टैंड इतना आसान नहीं है, इसलिए मैं बहुत वीडियोस लेकर आऊंगा, बहुत सारे वीडियोस लेकर आऊंगा। अभी cryptocurrency में ट्रांजैक्शंस बहुत कम है, Bitcoin में अच्छे ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, लेकिन जो Bitcoin के नीचे वाले जो कॉइन्स है उसे हम लोग ऑल्ट कॉइन्स बोलते हैं, वहां पे बहुत कम ट्रांजैक्शन हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कोई कॉइन है उसका ट्रांजैक्शन 10 करोड़ 20 करोड़ होंगे, राइट। अब 10-20 करोड़ तो स्टॉक मार्केट में कुछ नहीं होता, लेकिन क्योंकि स्टॉक मार्केट मैच्योर हो गया ना, Bitcoin cryptocurrency इमेच्योर, तो वहां पे आराम से फ्रॉड हो सकता है, इसलिए फ्रॉड वाले केसेस आपको बहुत मिलते हैं। जब ट्रांजैक्शंस बढ़ेंगी, अभी ब्लैक रॉक आ रहा है, सरकारें इसको अपना नेशनल करेंसी बना रही है, तब Bitcoin मैच्योर हो जाएगा और वहां पे एक स्टेबिलिटी आ जाएगी, एक्सेप्टेंस आ जाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, आपको अब समझना है Bitcoin के बारे में। ऐसा मत कर देना जैसे हम लोग बुल रैली में बाय स्टॉक को खरीदते हैं ना, वैसे गलती मत कर देना कि हम लोग cryptocurrency बूम में, हाँ भाई सिद्धार्थ भाई एक बंदा था दो पाँच दस साल पहले उसने वीडियो बनाई थी 2024 में कि भाई Bitcoin crypto के बारे में आपको सीखना समझना चाहिए, तब तो हम लोग कहते हैं बेकार की चीज है, अब सिद्धार्थ भाई कहाँ पे इसको ढूंढो पकड़ो, ऐसा नहीं है भाई। आपको अभी सोचना है, अभी समझना है और अभी इन्वेस्ट करने के बारे में सोचना है। अभी मैं आपको कोई पुश वुश नहीं कर रहा, इन्वेस्ट करो नहीं करो, मुझे कुछ नहीं मिल रहा, मैं आपको बस एजुकेट कर रहा हूँ। बट ये समझिए, ओपन दिमाग से Bitcoin के बारे में समझिए, वीडियोस में लेकर आऊँगा, कहाँ खरीदना कहाँ नहीं खरीदना। मैंने भी बात नहीं करी ब्लॉकचेन वगैरह की। आप सिंपल बता देता हूँ, ब्लॉकचेन इंडियन सरकार भी अब इसको यूज कर रही है और इंडिया का एक कॉइन है पॉलीगॉन, मैटिक बोलते हैं उसे, पहले मैटिक नाम था, पॉलीगॉन हो गया है। वो इंडियन लोगों ने उसको बहुत बड़ा कर दिया और अभी टॉप टेन cryptos में आते हैं। हम सारी बातें करेंगे। अगर मैं अपनी पोर्टफोलियो की बात करूँ, फिफ्टी परसेंटेज मेरा पैसा cryptocurrency में, राइट। तो I am very bullish and very big believer of crypto. बहुत सारी बातें करेंगे, बट आपको जो मैं इन्फ्लेशन इन सब के बारे में बात कर रहा हूँ, Bitcoin, नोट और ये गोल्ड, आई थिंक ये आपको समझ में आ गया, आपको समझ में आ गया होगा कि इजाद क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस वजह से हुआ। मेरा यही काम था इस वीडियो में। अगर आपको नॉलेज अच्छा लगा, समझ में लगा और आपको और crypto के वीडियो चाहिए जेन्युइन तरीके से भाई, तो आप प्लीज मुझे बताइए, वी वांट मोर, कमेंट में बताइए we want more crypto, because पैसे अनसर्टेनिटी में ही बनते हैं, मानो ना मानो। जहां पे सरकार का रेगुलेशन कम होता है वहीं पे पैसे, बस समझो यार, जिंदगी छोटी सी है, पैसे कमाने ना हमें, स्टॉक में तो पैसे कमाने हैं आपको, तो भी कमा लो यार। आपको तो पैसे बढ़ाने से मतलब है ना एथिकल वे में। अगर ब्लैक रॉक आ रहा है, सरकार है उसको नेशनल करेंसी मानते तो एथिकल तो है ही। तो ऐसे कंटेंट के लिए, ऐसे जानकारी के लिए जेन्युइन तरीके से कैसे हम लोग crypto नॉलेज बढ़ा सकते हैं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ फटाफट शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। Will see you next video with more crypto knowledge. Till then you go and earn freedom. जय हिंद एंड जय भारत।